कि आञा में तुम्यों को सिकाता हूं कि हम फेजबुक पर ड्रॉपचिप्टिंग इसे करेंगे गहां मैंने तुम लोग को ड्रॉपचिपटिंग जो है शौपफाफी वे सीखाया है लेकिन Facebook का drop shipping बहुत ही popular है तो drop shipping तुम Amazon पे भी कर सकते हो, eBay पे भी कर सकते हो, Facebook पे भी कर सकते हो जानते हैं कि drop shipping क्या है Drop shipping वो लोग करते हैं जिनके पास न product होता है, न पैसे होता है सिर्फ उनके पास laptop, internet होता है, वो करते हैं AliExpress या different जगों से mall डूंड के, अपना time निकाल के, ठीक है, clearance पे वो mall उनके पास नहीं होता, लेकिन ऐसे online platforms पे उनको वो list कर देते हैं जहां पे लोग buy करते हैं तो ये लोग करते क्या है, जब customer app के उपर pack करी, ये बंदा अपने debit card से वो चीज सस्ता लेके अपना profit रख लेते हैं, अब let's say कि मुझे ये चीजी sell करने हैं, ये मैं sell भी करता हूँ, I sell them a lot so ये चीज पाकिस्तानी एक पैसा का है, एक रुपे का है, वन सेंट का है तो मैं करता क्या हूँ, मैं एसी चीजों को देख कि इनको 10 डॉलर पे लगा लेता हूँ, plus shipping अब तुम सोचोगे कि यार, customer को अगर ये AliExpress पता है, तो ये क्यों नहीं करता, हर कोई ये नहीं करता लोगों के पास इतना time नहीं होता, और लोग trust नहीं करते इन websites पे, लेकिन जो local websites होते हैं, उन से लोग order कर लेते हैं, तो let's say, के, ये एंकले, जो है evil eye का, hold on one second, evil eye, all right, so let's say, ये एंकलेट्स यहाँ पर दो डॉलर का है, तो हम अपने Facebook पे जाएंगी, ये मेरा Facebook है, यहाँ पर marketplace, ठीक है, marketplace पे अगर तुम जाओ, तो यहाँ पर लोग देखो, apple, पुरानी, नई, गाड़िया, सब कुछ चीजी यहाँ पर लिस्ट है, पहले marketplace में क्या होता था, पहले marketplace में ये होता था कि, only local pick up था, लेकिन अब marketplace ने, शुरू किया है, कि, तुम लोग delivery भी customer को कर सकते हो, worldwide, तो इसका यही फाइदा है, कि तुम जो भी लोग तुमें order place करें, तुम उनको worldwide delivery देख सकते हो, which is extremely good, तो अब हम करेंगे, क्या इस case में, इस case में हमारा drop shipping है, तो सबसे पहले listing के दावरान, हम अपना local pick up option बंद करेंगे, क्यों, क्योंकि हमारे पास माल नहीं, अगर तुम को order करके local pick up भी तुम open कर सकते हो, सबसे पहले मैं तुम लोग वो proof दिखाता हूँ, कि हाँ, यह चीज खाम करता है, यह enclet जब मैंने तुम लोग वो यहाँ पर दिखाया, दो डॉलर का, इससे cheap भी है, तुम्हारी मर्जी जितना cheap तुम लोगे, ठीक है, एक डॉलर का भी ह मैं अपने Facebook में इन चीज़ों को list करता हूँ, मैं तुम लोगों को दिखा देता हूँ, यह और account पर जाओगे, ठीक है, मैं यह सारी चीज़े जो तुम देख रहे हूँ, यह मैं वहाँ से लेके, यहाँ पर whole sell पर click करता हूँ, 1700 डॉलर का, और यह चीज़े मैं sell करता हूँ I do sell them, यह brushes, तो यह anklet मैंने यहाँ पर 10 डॉलर पर ठीक है, list किया है, तो अब लोग करते हैं, लोग मुझे यहाँ से replace करते हैं, मैं तुम्हें अपना sell लिका देता हूँ, मैंने खल 41 डॉलर का sell किया है, कितना 41, तो अब कितने anklet गए है, इस customer ने, दो anklet लिये है, इस customer ने एक लिया है, और यह लोग मुझे shipping पे करते हैं, express shipping के साथ, मैं view order detail कर दूँगा, ठीक है, जैसे मैं view order detail करूँ, यहाँ पर तम देखो, मैंने ship किया है, यहाँ पर मैंने इन से shipping के 5 डॉलर चार्ज किया है, कितना मैंने इन से 5 डॉलर चार्ज किया है, तो मैं वहाँ पर shipping के कितनी चार्ज किये है, 375, so depend करता है shipping भी वह देता है, और एसी मैं बहुत से मुखतलिफ किसम के products है, जो मैं यहाँ पर डाल के, एक डॉलर, दो डॉलर में आराम से, मैं Shopify पर भी करता हूँ, लोग Shopify से millions डॉलर का revenue बनाते है, drop shipping के तूँ, so अपने Facebook से दोस्तों को तो मैं कोई दोस्त नहीं चाहिए, तुम्हारा दोस्त क्या करेगा, फुजूल pictures डालेगा न, यहाँ पे बैट के वहाँ पे बैट के तुम्हें फुजूल post share करेगा, Facebook marketplace पे listing बहुत ही आसान है, your listing पे click करो, ठीक है, create a new listing, जैसे ही तुम create a new listing करोगे, item for sale, ठीक है, यहाँ पर, add photo, यहाँ ची, add photos तुम करो, यहाँ पर, ठीक है, it's so easy, यह चीजे, यह चीजे तो आजकल के बच्चे भी करते हैं, really, like let's say, मुझे, let's say, मैं ऐसी ही कुछ picture डाल देता हूँ, मैं post, let's say, मैं यह, massage gun डाल देता हूँ, right, मैं title डाल दूँगा, massage gun, अब मेरे पास है नही quantity मेरे पास कितनी है, मैं कहूंगा, मेरे पास 100 है, price पर item में डाल दूँगा, aliexpress पे 20 का है, मैं 70 का डाल दूँगा, ठीक है, category में डाल दूँगा, यहाँ पर make sure तुम सही category डालो, अगर category तुम गलत डालोगी तो पिर लोग गलत जगा पे जाएंगे, electronics में, अगर नहीं, तो you can just simply जो है, आसपास की जो matching करता हो, वो तुम डाल सकते हो, bird supplies, cat supplies भी नहीं है, category में डाल दूँगा, यह पर तुम टाप भी कर सकते हो, which is easy, massage chair, यह में यह डाल दूँगा, ठीक है, massage, chair, condition, नया, brand, तुम कुछ भी डाल सकते हो, description तुम वहाँ से copy करके, AliExpress से tags डाल के, तुम इसको boost भी कर सकते हो, boost का यह फायदा है कि बहुत customer देख लेंगे, ठीक है, next, जैसी तुम next करो, तो अब तुम drop shipping कर रहे हो, तो सिप तुम यहाँ पर ship only कर दोगे, अगर तुम revenue ज्यादा चाते हो, तो make sure कि माल तुम्हारे पास घर पे भी हो, और ship भी करो, लेकिन इस सूरत में मैं ship करना चाहता हूँ, ship only, ठीक है, package weight पर कितना है, वो जान लो, ठीक है, अगर ज्यादा है, तो ज्यादा, customer 9 dollar पे करेगा, total customer मुझे 66 dollar, मुझे total estimate payment मिलेगा, मैं next कर दूँगा, and यह publish हो जाएगा, that's it, इसमें कुछ मुश्किल है, no, it's so easy, यहां से माल उटाओ, और Facebook पे sell करो, मैंने तुम्हे अपना payment भी दिखाया, कि देखो, मैं, मैं कितना इसे कमाता हूँ, orders आते हैं, और भी ऐसे बहुत drop shipping है, करो, it's a free money, कुछ किये वगएर तुम्हे यह पैसा मिलता है, why not, so, positive and good luck.